नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। दोस्तों, इस समय दुनिया के हालात को देख के ऐसा लगता है जैसे कि भविष्य में जो लड़ाइयाँ होने वाली हैं वो फाइटर जेट्स और मिसाइल से नहीं बल्कि साइंटिस्ट के दिमाग में उपजती हुई खुरापाती सोच के द्वारा लड़ी जाएगी। इस समय दुनिया में क्या चल रहा है दोस्तों वो तो आपको पहले से ही पता होगा। और ऐसी स्थिति के बीच में ही दोस्तों अमेरिका जैसी महाशक्ति को भी ये कहना पड़ रहा है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इस समय पहली बार ही अमेरिका जैसे देश को युद्ध स्तर पर इतनी ज़्यादा तैयारी करनी पड़ रही है एक कोरोना जैसी बीमारी से लड़ने के लिए। ये बीमारी दोस्तों देखने में तो काफ़ी छोटी है, लेकिन इसका असर कैसा है ये तो आप पहले से ही जानते हैं। और ऐसे ही कठिन समय में दोस्तों भारत ने दुनिया के 13 देशों को HCQ यानी कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की 14 मिलियन यानी कि 1 करोड़ 40 लाख टैबलेट्स देने का फैसला किया है। यह टैबलेट्स ही इस समय कोरोना जैसे गंभीर स्थिति में रामबाण बने हुए हैं और पूरी दुनिया में इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत ही करता है और इसीलिए पूरी दुनिया को इस समय भारत से मदद की गुहार लगाने की ज़रूरत पड़ रही है। भारत वो देश है दोस्तों जो कि HCQ tablets में टोटल दुनिया में जितना प्रोडक्शन होता है उसका 70% प्रोडक्शन सिर्फ India में ही किया जाता है और ये वही टैबलेट्स है जिससे लोग इस महामारी से रिकवर हो रहे हैं, यानी कि ये टैबलेट काफ़ी हेल्पफुल है और इसीलिए दुनिया की सारी कंट्रीज़ इसके लिए भारत से गुहार लगा रही हैं। अभी भारत ने जिन 13 देशों को ये टैबलेट्स देने का फैसला किया है उनमें America, Spain, Germany, Bahrain, Brazil, Nepal, Bhutan, Afghanistan, Maldives, Bangladesh, Seychelles, Mauritius और डोमिनिकन रिपब्लिक शामिल हैं। इसके अलावा भारत ने कनाडा और इजराइल को भी इन दवाओं को देने का फैसला किया है। ये सारे देश ही दोस्तों अपने अपने तरीके से भारत के प्रति अपने थैंकफुलनेस को प्रकट कर रहे हैं और सारे देश भारत के प्रति अपने आभार को दिखा रहे हैं। आज दोस्तों हो सकता है आपको ये एक छोटी बात लग रही हो, लेकिन भविष्य में जब इस कोरोना महामारी के बादल छट जाएंगे तब दुनिया भारत को याद रखेगी और भारत पहले के मुकाबले और ज़्यादा मजबूती के साथ दुनिया के सामने खड़ा रहेगा। क्योंकि डिफेंस के मामले में तो पहले से ही आपको पता है कि डिफेंस के मामले में भारत ऑलरेडी काफ़ी आगे है, चाहे भारत का डिफेंस बजट हो या भारत में डिफेंस की टेक्नोलॉजी हो, इन सारे ये डिफेंस रिलेटेड चीज़ों में भारत ने पहले ही दुनिया में टॉप 5 में शुरू से ही लिस्ट में जगह पे बना के रखा है अपने नाम को। लेकिन अभी जो सिचुएशन हुई है उसके थ्रू भारत का एक अलग तरीके से भी भारत को देखा जाने लगा जाएगा और साथ ही साथ ऐसी सिचुएशन को ही देखते हुए बहुत सारी कंट्रीज़ जिनको शायद अभी इन दवाओं की ज़रूरत ना भी पड़ी हो, लेकिन वो भी ये चीज़ देखेंगी और ये समझने पे मजबूर हो जाएंगी कि भारत एक ऐसा देश है जो कि खुद भी इस महामारी से कम पीड़ित ना होते हुए भी बाकी अपने मित्र देशों की मदद करने को आगे आया है और इस मुश्किल घड़ी में भारत सबकी मदद कर रहा है जहां तक पॉसिबल हो पाए। और साथ ही साथ भारत को क्योंकि अपने यहाँ भी देखना है, इसलिए ये मदद कहीं ना कहीं एक लिमिटेड तरीके से हो रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ऐसी स्थिति में भी भारत मदद करने को तैयार है। लेकिन जब ये सब कुछ ख़त्म भी हो जाएगा दोस्तों, तब भी दुनिया की दो कंट्रीज़ ऐसी ज़रूर रहेंगी जिनके साथ जैसा रिश्ता हमारा अभी है, उम्मीदन ऐसा ही रिश्ता भविष्य में भी होने वाला है। और वो दोनों कंट्रीज़ हैं दोस्तों, चाइना और पाकिस्तान। चाइना के बारे में तो अभी जितना कुछ है वो तो आप जानते ही हैं कि इस चीज़ की शुरुआत ही वहाँ से हुई है और कैसे कैसे उनकी कुछ गलतियों की वजह से ये चीज़ पूरी दुनिया में फैल चुकी है और इससे कितनी ज़्यादा कैजुअल्टीज़ आए दिन होती जा रही हैं। और रही बात हमारे दूसरे परम मित्र पाकिस्तान की, तो उनके बारे में भी आपको पता है दोस्तों कि पहले वो बॉर्डर से आत्मघाती लोगों को भेजा करते थे, लेकिन अब तो साथ साथ वो ऐसे बीमार लोगों को भी भेज रहे हैं जो कि इस बीमारी को हमारे देश में फैला सके। तो इन दो कंट्रीज़ के साथ तो हमारे रिश्ते ऐसे ही रहने वाले हैं। लेकिन इस प्रोसेस में दोस्तों बाकी दुनिया की जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो भारत के प्रति और ज़्यादा पॉजिटिव नज़रिया भविष्य में अपनाएंगी और इसका कहीं ना कहीं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे भारत को बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा भविष्य में मिलने वाला है। तो बस दोस्तों अभी के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप अपने घर में सुरक्षित होंगे। आप अपना ध्यान और अपने प्रियजनों का ध्यान बनाए रखिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।